आज 29 मार्च 2023 दिन बुद्वार दोस्तो चलिए जान लेंगे दिल्ली अजादपूर मंडी में आज का निम्बू का क्या बजार चला निम्बू की मंडी में कितनी गाड़ी आई है चलिए दोस्तो अब दुपहर के पूर्या एक बच चुका है चलिए जान लेंगे एक बजे क द्रिश्य आज का क्या है निम्बू मंडी में निम्बू की क्या क्या बिग्री खुली कहां कहां के निम्बू आए चलिए जान लेंगे लेव पहले आपको बोली दिखा लेंगे बाद में जानेंगे आज की गाड़ियें कितनी है क्या क्या रेट कुला जी निम्बू का नि एक हजार पचास रुपे का कट्टा गया है अजी यह लगा लिए थोड़ा यहां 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 जैसा दोस्तों निम्बू उसका वैसा ही बजा यहां पर बैठ वे हैं साथ में बोली देख रहे क्योंकि बोली भी चलती है पारियों की गाड़ी आती है जो यह गाड़ी है खड़ी इदर में और इदर भी जो दोस्तों कहीं दुकानों पर बोली चलती है कुछ और निम्बू की मंडी दोस्तों ए और बीप लोग के मद्य में भी जहां ए और बीप लोग का सेंट्र है वहां पर भी काफी गाड़ी आती हैं यहां से निम्बू मंडी से ज्यादा पर यहां जितने का लोट होएगा चाहा कोई बोरी ले जाओ और चाहा कोई एक कट्टे का लोट दो का लोट पांच का लोट दस का लोट जैसा छोटे-छोटे किसानों का माल आता है वह पारी जाते हैं पिछे से लूठ नोचरे-चाह सरे नोचरे-चाहरे जाओं कि सब्सक्रा Ale Sum. नमस्कार गाड़ीयाा जी मार्किट में कैसी बिजार चला जी निम्बू औजी कहा कहा ऑंगे माल आ ए 흥 देखो मुख अभी यह तिलगाना और आंद्रा मदरास है दसगारी और दसगारी है अधराबाद है जिसको तिलगाना भी कह सकते हैं और हैदराबाद भी आप कह सकते हैं अनपर्देश 20 गाड़ी है यह दोनी सेडों की मिलाके एबी ब्लोक की वी अच्छा जी आज का बजार क कटे 12-14 रुपे तक साथ 800 रुपे से लेकर 12-14 रुपे तक और वजन कितना है जिसमें 22-24 किलो अच्छा जी अच्छा जी 2224 और जो बात करें जी यह जो बोरी है जी बोरी का क्या रेट चल रहा है यह बोरिया के भी रेट कल 3,000 था आज एठाइस सो रुपे अठाइस रु 3700 था कल 3,000 रुपे हो गया 3700 था तो बाट तीन जा रुपे हो गया अच्छा जी अच्छा जी और आज जो है और डॉन है अच्छा जी और ज्यादा भी है और माल गोली बहुत है बोली चोटा मोटे माल का डिमांड है ने जो जोता आज जो किसान तेजी के कारण में छोटा निम्बू जो तोर ली है हां जी तो उसके कारण देखो ये लए चोटा माल हम जी बहुत छोटा माल है यह अच्छा जी य स यह चोटा जी यह सात이면 यह जैए अच्छा जी एक आत़ में दोस्तों देखो ये 35 दाने तक निम्बू का साइज का उठा हूए है ये एक केजी में 45 से 60 दाने हैं ये वाले जी हाँ ये किसान भाई से अंडरोध है जो अपने पेर में रहने थे 20 दिन के बाद तोड़े इतना अफरात अपड़ी ना करे अच्छा इससे कच्रा ज्यादा मतलब मंडी में ज से जह है सेकंड़ सेज एकके जी में 35 दाने हुआं फैड़ ऐके छेवाए में 35 दाने और चौता मतलब साएज है 65 दाने अच्छा जिए तो 25 और 45 दाने वाले साइज जो है किसान भाई ना तोड़े अच्छा यानी जो यह अपना 25 और 45 और 40 दाने वाले किलो में चाड़ते हैं वो चाली दाने वाले भी नहीं पत्चीस से तीस दाने वालत तोड़े लाश्ट पैंटिस दाने एक केजी में तो मार्की स्टेंड रहेगी से हां मतलब क्वालिटी आएगा तो मतलब धब्बा खाया हुआ है यह पीला नहीं होता है इसके कारण से नहीं है अच्छा यह करण से किसान भाई तोर देते हैं और बहुत दिक्कत है अच्छा तो बजार यह निकल से भी गया परसों भी कम आधा और आफ और आज और जायरा है अच्छा यह बारिस तो बड़ी खतरनाक है जी निम्बू के लिए तो जी जरूरी है जीवन का हिस् पूर बंपर साहिज में आज यह हम मोटा साहिज है उसका किमत लगा लो अवे बीस लाट में एक लाट आया है जो ठाड़ा सुरुपे रिपिका है अच्छा जिया तो साहिज मोटे का डिमांड है तो किसानों का भी रूकना चाहिए अपना घबड़ी ना करनी चाहिए हां मतलब छोटा निम्बू ना तोड़े और बीस बिचीश दिन के बाद तोड़े हैं जी साहिज बना तो बढ़ेगा बहुत अच्छा रहे हैं इसका रेट नहीं मिल पर दन्यवासर जी बह अच्छा बाद किसाने कम तोड़े हैं तो दो तीन गारी है अच्छा जी आज बीस बाड़ी है कल सात आरह गाड़ी कमी रहे हां जी सब्सी मंडि एजादपुर हां जी एदो सो अर्तालिस और मुबाइल नमबर जी बरुन चोधरी अंशन मुबाइल नमबर 9811 009238 बहुत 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 सुक्रिया सर्जी जान कर दन्यवाद